नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, मुझे बहुत ज़्यादा ये टॉपिक पसंद आया इसलिए आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। और ये आपको समझना भी बहुत ज़रूरी है कि आने वाले टाइम में जैसे workforce चेंज हो रही है या फिर कहें कि वर्किंग कल्चर जैसे चेंज हो रहा है, वहाँ पर Digital Skills को बढ़ाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। तो आज हम जानेंगे कि Digital Skills क्या होती हैं, इसकी डेफिनेशन क्या होती हैं और इसको कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट मिल रही है आज के टाइम में, या फिर कहेंगे कि कैसी कैसी जॉब्स निकल कर सामने आ रही हैं। आज की प्रेजेंट सिनेरियो की बात कर लो या आने वाले टाइम की बात कर लो, वहाँ पर डिजिटल स्किल की डेफिनेटली बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। क्लियर? तो पीडीएफ के लिए एक इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि पीडीएफ कहाँ मिलेगी। तो टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, एक रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत देश के अंदर जो सेवन परसेंट workforce है, मतलब कि माने कि भारत देश में जो भी लोग काम कर रहे हैं उनको हंड्रेड परसेंट कंसिडर कर लेते हैं कि हमारे देश में हंड्रेड परसेंट काम करने वाले लोग हैं। उन हंड्रेड परसेंट में से सेवन परसेंट लोगों को, ये सेवन परसेंट कितना है सर? सेवन परसेंट है ट्वेंटी सेवन पॉइंट थ्री मिलियन, यानी अप्रोक्सीमेट पकड़ लो तीन करोड़ लोग, तीन करोड़ लोग। कहा गया है इस रिपोर्ट में कि भारत में जो काम करने वाले लोग हैं उनमें से तीन करोड़ लोगों को अगले साल यानी एक साल में, एक साल के बाद अपनी जॉब को बचाने के लिए ऐसा समझो उन्हें Digital Skill Training की जरूरत पड़ने वाली है, क्योंकि उनका काम जो है वो एक तरीके से, या फिर उनकी कंपनी है वो डिजिटल होने वाली है, या फिर कहें कि उन्हें डिजिटल स्किल की जरूरत पड़ेगी। तो सीधी सी बात है कि भैया अगर जॉब बचानी है तो आपको डिजिटल स्किल की जरूरत पड़ेगी। क्लियर? उसके लिए ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी यहाँ पर। तो ये बात बोली गई है इस रिपोर्ट में। कौन सी है सर रिपोर्ट, उसका नाम तो होगा ना कुछ। उस रिपोर्ट का नाम है building digital skill for the changing workforce. भैया इस रिपोर्ट में कहा गया है कि सेवन परसेंट लोगों को, भारत के सेवन परसेंट लोगों को जो workforce के अंदर है उनको अपनी जॉब बचानी है तो उन्हें Digital Skill Training की जरूरत पड़ने वाली है। ये किसने पेश की है? ये अल्फा बीटा द्वारा तैयार की गई है। तो भैया किसके द्वारा मान्यता प्राप्त है? ऐसे समझो कि अमेज़न डॉट कॉम एक कंपनी है, उसने इसको कमीशन किया है। क्लियर? और इस रिपोर्ट में एक बात और बोली गई है कि देखो भैया दो हज़ार पच्चीस तक जो भारत में जो एम्प्लॉयर हैं, मतलब कि जो जॉब देने वाले हैं, जो जॉब देने वाले हैं उनको क्या जरूरत पड़ेगी आने वाले टाइम में, यानी दो हज़ार पच्चीस तक cloud computing, cloud computing skill आनी चाहिए, उसकी जरूरत पड़ने वाली है। मशीन लर्निंग आनी चाहिए, क्लाउड आर्किटेक्ट डिजाइन, इन सब चीज़ों की जरूरत जो है वो दो हज़ार पच्चीस तक पड़ेगी। और इसकी डिमांड जो है वो ऐसे समझो पांचवें और छठे पांचवें और छठे स्थान पर पहुंच जाएगी। भैया हर एक इतनी ज्यादा हाई डिमांड हो जाएगी। इवन कहूं तो क्लाउड कंप्यूटर तो नंबर वन पर ट्रेंड कर रही होगी दो हज़ार पच्चीस तक कि भैया हमें क्लाउड कंप्यूटिंग वाला बंदा चाहिए जिसको ये स्किल आती होगी। क्लियर? और क्लाउड कंप्यूटिंग क्या होती है? क्लाउड कंप्यूटिंग होती है जैसे कि आप अपने फोन में देखते हो, भैया आपने कोई वीडियो बनाई या फिर आपने फ़ोटो क्लिक की, तो आप अपने फ़ोन में उसे सेव कर लेते हो। कैसे सेव करते हो? क्योंकि फ़ोन के अंदर एक स्टोरेज होता है। अब सोचो वो स्टोरेज ना होकर आप उसको एक डिजिटल तौर पे सेव करना चाहते हो, ताकि आप कहीं पर भी जाओ, आप कहीं पर भी मतलब ऐसे इलाके में पहुंचो कि आप जब चाहे वो इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हो, वो फोटो निकाल सकते हो। तो उसको कहते हैं क्लाउड कंप्यूटिंग। वो होती है क्लाउड कंप्यूटर। आपको क्लाउड कंप्यूटिंग मतलब कि आपको एक डिजिटल स्टोरेज प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, आप उससे इलेक्ट्रॉनिक माध्यम या फिर के इंटरनेट के माध्यम से आप उसे कनेक्ट होकर अपनी इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। तो ये वाली जरूरत, मतलब कि इसको स्किल, ये स्किल की आपको जरूरत पड़ेगी आने वाले टाइम में। तो क्लाउड कंप्यूटिंग ये हो जाती है। आर्किटेक्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जरूरत पड़ने वाली है, मशीन लर्निंग की जरूरत पड़ने वाली है। अभी जैसे कि थोड़े टाइम पहले कोर्ट के अंदर ये बात बोली गई थी कि कोर्ट के लिए मतलब कि जो हमारे देश में जो न्यायालय हैं उनके लिए बात बोली गई थी कि वहाँ पर मशीन लर्निंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को बढ़ावा दिया जा रहा है। तो देखिए कि गवर्नमेंट भी खुद इनको समझ रही है और आगे आगे चलने की मतलब कि इनके साथ चलने की कोशिश कर रही है। समझ में आया ये क्या चीज़ें हो गई? अब समझो जरा डिजिटल कौशल यानी व्हाट आर digital skills. अब सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात सर, डिजिटल स्किल्स किसको कहेंगे? डिजिटल स्किल की एक डेफिनेशन ये है कि आपको, आप देखते हो ना कि आप अपने फ़ोन में सर्फिंग कर रहे हो, आप उसमें कोई सर्च कर रहे हो, उस बेसिक सी चीज़ से ले लो, आप सर्च कर रहे हो, आप किसी को ईमेल कर रहे हो, उससे स्टार्ट कर लो। और वहाँ मतलब ईमेल करना या फिर आप कुछ सर्च कर रहे हो, उससे लेकर आपको प्रोग्रामिंग, डेवलपिंग, डेवलपिंग ये सब चीज़ें आती हैं। सारा का सारा जो चीज़ है वो डिजिटल स्किल के अंदर कंसिडर होता है। मतलब आप डिजिटल डिवाइस को यूज़ कर रहे हो, कम्युनिकेशन एप्लीकेशन का यूज़ कर रहे हो, या फिर आप कहें कि इंफॉर्मेशन निकाल रहे हो, उनको इन्फॉर्मेशन को सही ढंग से मैनेज कर रहे हो, ये सब कुछ जो है वो आपको क्या करा रहा है, डिजिटल स्किल के अंदर आते हैं। जैसे क्रिटिकल थिंकिंग हो गई, ऑनलाइन सेफ्टी स्किल हो गई, मतलब कि कैसे जो आ, होता है ना कि ऑनलाइन फ्रॉड हो रहा है तो उसको आप कैसे बचाएंगे, वो एक ऑनलाइन सेफ्टी स्किल हो गई। डिजिटल कल्चर हो गया, कोलैबोरेशन एंड क्रिएटिविटी हो गई, फाइंडिंग इंफॉर्मेशन हो गई, कम्युनिकेशन एंड एटिकेट हो गए, डिजिटल टूल हो गए, क्रिटिकल थिंकिंग, ये सारी चीज़ें जो है वो डिजिटल स्किल के अंदर आती हैं। डिजिटल स्किल के अंदर जैसे एजुकेशन का एक उदाहरण, मतलब कि उन्होंने एक डेफिनेशन दे रखी है कि science, technology, engineering and mathematics, ये नहीं है। आज की डेट में जो डिजिटल स्किल है वो सब कुछ है, आपको सारी चीज़ें आना चाहिए। बहुत एक इसका डेफिनेशन जो है इसकी बहुत ज़्यादा एक व्यापक तौर पर निकल कर सामने आ रही है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि आप, जैसे मैं आपको वीडियो के थ्रू पढ़ा रहा हूँ तो आप पढ़ रहे हो, तो ये मैं काम कर रहा हूँ, ये मैंने चीज़ें सीखी, वीडियो को बनाना, फिर थंबनेल बनाना, ये सारा काम जो डिजिटल मैं कर पाया हूँ वो मुझे कहीं ना कहीं से सीखने को मिला, तब चीज़ें कर रहा हूँ। ये डिजिटल स्किल ही तो है। इवन आप किसी को एक प्रेजेंटेशन बना के दे रहे हो, जैसे कि यहाँ पर आपके सामने दिख रहा है ना, ये जो इमेज लगी हुई है, ये सब ये इमेज लगी हुई है, ये एक इमेज लगी हुई है, ये ऊपर लिखा हुआ है, ये सारा काम जो है वो डिजिटल के अंदर ही आ जाता है, डिजिटल स्किल के अंदर ही आ जाता है। तो आने वाले टाइम में कितनी ज़्यादा रिक्वायरमेंट होने वाली है डिजिटल स्किल की, ये उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आ रही होगी। अब आगे चलते हैं। देखिए, अब हमारे देश में इससे रिलेटेड चैलेंजेस भी हैं, कुछ इश्यूज भी हैं, इश्यूज कैसे हैं उनको समझो। एक है अपर्याप्त क्षमता यानी इनसफिशिएंट कैपेसिटी। मतलब क्या होता है इसका, देखिए मैंने आपको एक वीडियो में एक इंफॉर्मेशन दी थी कि भारत के अंदर एक fuel cell electric vehicle, fuel cell electric vehicle एक तरीके का एक ये बहुत एक उन्नत किस्म की टेक्नोलॉजी जो है वो भारत में इंट्रोड्यूस की गई है। एक मिराई नाम की एक गाड़ी है जो टोयोटा ने बनाई है, वो भारत में लॉन्च की है और वो इलेक्ट्रिक से चलने वाली है, यानी बिजली से चलने वाली है। और हमें उस बैटरी को चार्ज करने के लिए किसी स्टेशन पे नहीं जाना पड़ेगा। उसको चार्ज कौन करेगा? फ्यूल सेल चार्ज करेगा उसको। फ्यूल सेल चार्ज कैसे करेगा? क्योंकि उसके अंदर हाइड्रोजन होगा और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलके इस फ्यूल सेल के द्वारा इलेक्ट्रॉन उत्पन्न करेंगे और वो बैटरी को चार्ज कर देंगे। देखिए ये सारी चीज़ें आप लोगों को पिछली वीडियो मैंने समझाई थी, आप जाकर देखेंगे आपको मिल भी जाएगी उसके अंदर। तो वहां पर देख, जैसे मैंने कहा था कि हमारे देश में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम किसको लेकर आएगी, अगर ये टेक्नोलॉजी हमारे देश में आ भी रही है या फिर कहीं आ भी चुकी है, तो क्या आ रहा है कि हमारे पास ना वो एक स्किल लेबर नहीं है संभाल पाए, भाई सेमीकंडक्टर संभाल पाए, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस संभाल पाए, वो स्किल लेबर नहीं है हमारे पास। सेम टू सेम यहाँ पर भी ये बात बोली गई है, अगर आपको डिजिटल स्किल के अंदर मतलब काबिल होना है या फिर आगे निकलना है तो हमारे पास प्रॉब्लम क्या क्या है, अपर्याप्त क्षमता, इनसफिशिएंट है। भाई हमारे पास अगर हम लेबर की, श्रमिकों की बात करें तो वहाँ पर अगर आप देखते हैं कि जो भी कॉलेजेस हैं, ज़्यादातर जो कॉलेजेस हैं, मैंने इनको देखा हुआ है कि काफ़ी सारे कॉलेजेस ऐसे होते हैं जो ट्रेनिंग सही ढंग से प्रोवाइड नहीं करवाते हैं, तो एक इनसफिशिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं करवा पा रहे हैं। एक इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी है ही नहीं भारत के अंदर एजुकेशन एजुकेशन इंस्टीट्यूट के अंदर, ताकि वो क्या करे, एक बच्चे को सही ढंग से उसकी स्किल प्रोवाइड करवा सके, वो सब चीज़ें नहीं है यहाँ पर। क्लियर। दूसरी बात है मोबिलाइजेशन। मोबिलाइजेशन का मतलब ये होता है कि आज हमारे देश में हम कुछ लोगों को देखते हैं, उनकी एक बहुत पुरानी सोच चली आई है, वो डिजिटल को कहीं ना कहीं सोचते हैं कि अरे यार ये सब चीज़ें ऐसे ही हैं। इवन मैं अगर किसी से बात करता हूँ ना, कहता हूँ कि यार चलो थोड़ा बहुत हम डिजिटल होने की बात करते हैं, हम एक एप्लीकेशन के ऊपर काम करते हैं, तो काफ़ी सारों लोगों से मुझे सुनने को मिलता है, जो मैं आ, मतलब मेरी उम्र के लोगों से तो वो मुझे एग्री कर जाते हैं, लेकिन अगर आप अपने ज़्यादा से बड़े उम्र के लोगों से अगर बात करते हैं जिनके जिनकी सोच पुरानी रही है, तो वो ज़्यादातर ये सोचते हैं कि अरे नहीं यार इसमें क्या रखा है, तू अपना काम करना, कुछ और अपना सीधा एक कोई दुकान खोल ले या फिर ये सब चीज़ें, तो उनकी ऐसी सोच होती है, वो उस चीज़ को बढ़ावा नहीं देते। तो यहाँ पर उनकी अपनी सोच को बदलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इससे क्या हो रहा है कि जो छात्र हैं, जो स्टूडेंट हैं, वो कहीं ना कहीं उन्हें एक वोकेशनल एजुकेशन यानी एक प्रोफेशनल एजुकेशन, एक प्रोफेशनल ट्रेनिंग में वो हिस्सा नहीं ले पाते हैं। और दूसरी बात है कि स्केलेबिलिटी यानी मापनीयता। आप किसी भी किसी भी सेक्टर के अंदर चले जाइए, अगर आपने उसके अंदर सक्सेसफुल हो रहा है तो आपको बहुत सारे लोगों की ज़रूरत पड़ती है और बहुत सारे स्किलफुल लोगों की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन अगर आप बात करें कॉर्पोरेट सेक्टर में से, मतलब कि हमें स्किल कितनी मिल जाती है, बहुत कम, क्योंकि वहाँ लिमिटेड है, स्पीड भी वहाँ पर आने की बहुत धीरे बनी हुई है। तो एक सक्सेसफुल होने के लिए बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ रही है, तो उसकी एक वहाँ पर हमें पहुँच नहीं है, लोगों लोग कम है वहाँ पर, क्योंकि उनके पास वो स्किल नहीं मिल रही है। दूसरी बात यह है कि स्किल मिसमैच है। अब ये वाली बात मुझे बहुत अच्छी लगी, क्योंकि ये बात सच भी है। ऐसा नहीं है कि भारत के अंदर क्या सबको ही, सबके पास ही स्किल नहीं है, अरे बहुत स्किल है, लेकिन क्या होता है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके पास स्किल होते हुए भी उनको उस टाइप की जॉब नहीं मिल पा रही है। रीज़न उसके अलग हो सकते हैं कि भाई वो जिस कंपनी में गया उससे एक ऐसा इंसान बैठा होगा जिसके पास उससे कम स्किल होगी, लेकिन वो डर गया होगा अगर ये आएगा मेरी कंपनी के अंदर तो मेरी जॉब खा जाएगा, तो ऐसों को जॉब नहीं मिलती है। तो एक्चुअल में मैंने चीज़ें देखी, मेरे दोस्तों के साथ ये सब होते हुए देखा है। तो ये एक बेमल असंतुलित कौशल यानी स्किल मिसमैच वाली चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। दूसरी बात, ये लाइन मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई है, डिजिटल कौशल हेतु बाधा। आज की डेट में अगर हम बात करते हैं कि आ, किसी से हम कहें कि यार तुझे कोई अपनी डिजिटल स्किल इंप्रूव करनी चाहिए, तो उसके पास सबसे बड़ी चीज़ कहता है कि कहते हैं कि यार मेरे पास ना समय नहीं है, मेरे पास समय की कमी है। तो सबसे बड़ा बहाना जो है, या फिर बहाना क्या है, या फिर एक्सक्यूज़ जो देगा वो वो ये देगा कि यार मेरे पास ना समय नहीं है। अरे भैया आज समय नहीं है ना, तो आने वाले टाइम में समय तुम्हारे लिए नहीं रहेगा, सीधी सी बात ये है। क्योंकि आपको सीखनी बहुत ज़्यादा ज़रूर है, ज़रूरत है कि भाई डिजिटल स्किल आज की डेट में कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती जा रही है। तो अब एक तो ये चीज़, दूसरी बात ये कि एक तो समय की उन्होंने बात कर ली, और एक और, अरे क्या हो रहा है ये, ये भी बीच बीच में अटक रहे हैं। तो एक तो ये समय की बात उन्होंने कह दी कि भैया समय की कमी है। दूसरी बात इन्होंने क्या है यहाँ पर कि आज की डेट में अगर हम देखते हैं कि अवेयरनेस उतनी नहीं है ट्रेनिंग को लेकर भारत के अंदर। आ, साथ ही साथ ट्रेनिंग क्वालिटी की बात करें, क्वालिटी बहुत ज़्यादा लो है, पैसा बहुत ज़्यादा ले लेते हैं। अभी जैसे अगर मैं आपको Digital Marketing के बारे में बोलूं कि आप Digital Marketing सीख लीजिए, साथ ही साथ या वीडियो एडिटिंग को आप अच्छे से इंप्रूव करिए, फोटो एडिटिंग को इंप्रूव करिए, ये सारी चीज़ें आपको सीखनी है, या फिर प्रोग्रामिंग आप सीखिए। अगर आप ये चीज़ें सीखने जाते हैं तो यहाँ पर क्वालिटी आपको इतनी नहीं मिलती है, ट्रेनिंग का जो कॉस्ट है वो ज़्यादा मिल जाता है यहाँ पर आपके सामने। मैंने तो ऐसे फेक लोगों को भी देखा हुआ है जो आपको Digital Marketing के तौर पर कुछ नहीं सिखा रहे हैं, खाली पीली का एक सॉफ्टवेयर पकड़ा, मतलब सर्टिफिकेट दे देते हैं। इवन मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ आप लोगों के साथ कि मैंने एक कंपनी में फ़ोन किया, मैंने उनसे पूछा जस्ट ऐसे ही कि भाई मैंने आपके यहाँ पर Digital Marketing का एक कोर्स आपका देखा था, आप बताइए आप उसके अंदर क्या क्या सिखाएंगे। तो उन्होंने कहा कि हम आपको एडिटिंग करना सिखाएंगे। मैंने कहा एडिटिंग करना तो सिखा दोगे, लेकिन एडिटिंग किस चीज़ के ऊपर करवाओगे? तो कहता आपको मोबाइल के ऊपर एडिटिंग करवाएंगे। मैंने कहा मोबाइल के ऊपर एडिटिंग का कंपनी में क्या काम होगा? <laughs> तो वो कहते हैं कि आप कंपनी में जाएंगे आपको इसके बेस पे ले लेंगे। तो ये सारी फुद्दू बनाने वाली ऐसे हम देखते भी हैं, लोगों को ठगने के लिए बैठी हुई हैं। तो ये सब चीज़ों से आपको संभलना भी होगा। समझ में आया क्या चीज़ मैंने कहा आप लोगों को? अच्छा, यहाँ पर आपके सामने एक ये जो इमेज लगी हुई है ना, इसको समझो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अरे यार, एक तो ये हमारे भाई साहब भी ना बीच बीच में गायब हो जाते हैं और इनको भी झटके लग रहे हैं। जैसे कि आपने देखा कि कोविड नाइन्टीन के बाद कैसे लोगों के अंदर या फिर कंपनीज के अंदर डिजिटल स्किल की एक होड़ मच गई है कि हम सबको जो है वो डिजिटल स्किल चाहिए चाहिए। 87% जो है ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने अपने काम में डिजिटल को अडॉप्ट करने की तेजी अपना दी है बीमारी मतलब कि इस पेंडेमिक, इस महामारी के बाद। क्लियर हुआ? 85% of workers says that they no need more digital skill to cope with changes in their job. 85% लोगों ने ये माना है कि उनको अपनी जॉब को बचाए रखना है तो उन्हें डिजिटल स्किल का आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और एक ये आने वाले टाइम में जैसे क्लाउड कंप्यूटिंग मैंने कहा ना नंबर वन पे ट्रेंड करने वाली है, आपको क्लाउड कंप्यूटिंग आती होगी तो भैया आपको हाथों हाथ हायर कर लिया जाएगा। क्लियर हुआ? अब यहाँ पर एक ये बात बोली जा रही है, काफ़ी सारों के अंदर ये डर भी देखने को मिला है कि 3 में से 2 लोग ये बोल रहे हैं कि यार हमें ना डिजिटल स्किल आएगी नहीं इतनी जल्दी से और हमारी जॉब को खतरा हो जाएगा, ये बात बोली जा रही है। और साथ ही साथ ये बोला गया है कि 174 मिलियन, 174 मिलियन लोगों को एक साल के अंदर अंदर डिजिटल स्किल की जरूरत पड़ने वाली है, जो भैया पूरे वर्ल्ड का कितना है, ये लगभग यहाँ पर 90% है, 90% workforce है ये, इसको जरूरत पड़ेगी डिजिटल स्किल की। क्लियर हुआ? ओके, तो अब आगे चलते हैं। अब यहाँ पर भारत सरकार ने क्या चीज़ें भाई कोई पहल कर रखी है, कोई इनिशिएटिव चला रखे हैं कि भारत के अंदर स्किल को इम्प्रूव करने के लिए? हाँ, डिजिटल सक्षम पहल यानी Digi Saksham initiative चला रखा है, यूथ स्किलिंग इनिशिएटिव है, इंडिया इंडिया स्किल टू ट्वेंटी ट्वेंटी वन है, प्रधानमंत्री कौशल योजना है, पूर्व शिक्षण की मान्यता कार्यक्रम यानी प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री विकास योजना, recognition of prior learning ये भी है हमारे सामने, नेशनल कैरियर सर्विस प्रोजेक्ट है, skill acquisition and knowledge awareness of for livelihood ये हमने संकल्प के नाम से ये स्कीम चला रखी है, young upcoming and versatile authors Yuva scheme हमारे देश में चल रही है, और इसके अलावा कौशलाचार्य जो पुरस्कार है वो हमारे देश में चल रहा है, या फिर scheme for higher education youth in apprentice apprenticeship and skill ये हमारे जिसको श्रेयस कहते हैं ये हमारे देश में चल रही है, या आत्मनिर्भर स्किल्ड एम्प्लॉय एम्प्लॉयर मैपिंग ये जो है हमारे देश में असीम, जिसकी शॉर्ट फॉर्म असीम होती है, ये हमारे देश में चल रही है, स्किल सर्टिफिकेशन ये चल रही है, राष्ट्रीय कौशल योग्यता फ्रेमवर्क ये है चल रही हैं। तो बहुत सारी सरकार ने जो है स्कीम ऑलरेडी चला रखी है। अब एक एक करके इनके बारे में तो मैं बताने से रहा क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगी।
तो अब बात करते हैं कि आगे की राह क्या, क्या करें भैया। तो देखो, सरकार को आगे आना होगा, सरकार को उन लोगों को एक साथ लेके आना होगा जो एम्प्लॉयर हैं, चाहे वो एम्प्लॉय हैं, जो ट्रेनिंग प्रोवाइडर हैं, उनको एक साथ लेकर उनको समझाना होगा कि आज की डेट में डिजिटल की, डिजिटल स्किल की कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ताकि जो वर्कर हैं या फिर जो श्रमिक लेबर हैं वो सारे जो हैं उस स्किल को मीट कर पाएँ, उनको वो चीज़ मिल पाए। और साथ ही साथ हमें स्किल को एक नेशनल प्रायोरिटी पर रखना होगा डिजिटल स्किल को, ताकि जो है भारत जो पूरे देश के अंदर एक पूरे देश नहीं पूरी दुनिया के अंदर जैसे एक टेक्नोलॉजी की होड़ लगी हुई है, हम उसको अडॉप्ट कर पाएँ सही ढंग से। साथ ही साथ हमको क्या करना होगा कि भारत सरकार को या भारत को क्या करना होगा कि अलग-अलग फॉर्मेट ऑफ स्किल प्रोग्राम ये चलाने होंगे ताकि अलग-अलग टेक्नोलॉजी को सीखा जा सके, और ये बहुत बड़े पैमाने पे चलाना होगा। और भारत के पास एक बहुत बड़ा एक युवा जनसंख्या भी है, मतलब कि कहा जाता है ना कि भारत एक युवाओं का जो देश है, क्योंकि बहुत जो यहाँ पर लोग हैं वो युवा हैं। तो यहाँ हमारे पास वर कह सकते हैं कि लेबर तो हमारे पास कमी नहीं होगी, लेकिन उनको स्किल अगर दे दें तो एक जो मार्केट में स्किल लेबर की जरूरत है वो पूरी हो जाएगी, और हम कहीं ना कहीं होता है ना कि हमारी एक धाक बन जाएगी पूरी दुनिया के अंदर, वो वाली बात आ जाती है यहाँ पर। दूसरी बात, ये वाली बात मुझे बहुत पसंद आई है कि इसमें बोला गया है कि काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि यार मेरे पास वक्त नहीं है क्योंकि मैं जॉब करता हूँ। अगर आपके पास वक्त नहीं है तो आपको थोड़ा बहुत वक्त जैसे जैसे निकालना होगा, क्योंकि आप साथ ही साथ एक डिजिटल स्किल को आपको इम्प्रूव करना होगा, उसको सीखना होगा। सारा काम गवर्नमेंट करे ये जरूरी नहीं, खुद हिस्सा मतलब कि कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने आप भी उठानी होगी। क्लियर? तो उम्मीद करता हूँ कि ये डिजिटल स्किल से रिलेटेड आप लोगों को कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा कि क्यों ज़रूरत है, और आने वाले टाइम में डेफिनेटली इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो मैं अभी भी आपको कहूँगा कि आप जो कुछ भी कर रहे हो और साथ भी साथ आप कुछ चीज़ों को सीखिए, आप Digital Marketing सीखिए, या फिर आप कुछ भी जैसे फ़ोटो एडिटिंग या फिर वीडियो एडिटिंग या फिर प्रोग्रामिंग, आपको ये सब चीज़ें आनी चाहिए। क्लाउड कंप्यूटिंग सीख लीजिए, आपको ये सब चीज़ें करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जैसे जैसे माहौल या इंफ्रास्ट्रक्चर चेंज होता चलेगा workforce का, आपको यहाँ पर इन चीज़ों की जरूरत पड़ेगी। फिर जॉब को लेकर मारामारी नहीं होगी, आपको हाथों हाथ जो है वो जॉब मिल जाया करेगी। उम्मीद करता हूँ कि पूरा लेक्चर आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहेगा, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, इवन या कहें कि आपके फ्यूचर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो जितना हो सके इसे शेयर करिए, और पसंद आया हो तो क्या क्या कर सकते हैं, अरे यार एक तो ये हमरा भैया लाइक करिए भाई, ठीक है, सब्सक्राइब करिए चैनल को। और पीडीएफ के लिए आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, पीडीएफ जो है वो टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching.